यार आज हम बात करने वाले हैं बिना मोबाइल लिए, Bina OTP गर्लफ्रेंड का WhatsApp अपने mobile में कैसे चलाएं, यानी गर्लफ्रेंड का WhatsApp hack कैसे करें। आप हैक करके पता कर सकते हो कि आपकी गर्लफ्रेंड किसके साथ बात करती है, किसके साथ ज़्यादा चैटिंग करती है, कहीं उसका चक्कर किसी और से तो नहीं चल रहा है। ये सब कुछ आप पता कर सकते हो अपने गर्लफ्रेंड का WhatsApp hack करके। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना, 100% सही जानकारी देने वाला हूं। अब देखो यार, मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, इसको बोलते हैं एक WhatsApp दो mobile में कैसे चलाएं, यानी dusre ka whatsapp अपने mobile में आप चलाओगे तो आपके mobile में भी चलेगा और उसके mobile में भी चलेगा। तो इसको बोलते हैं एक WhatsApp दो mobile में कैसे चलाएँ, ठीक है ना। तो चलो अब बात करते हैं कि gf का WhatsApp अपने mobile में कैसे चलाएँ। इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, आपको अपने WhatsApp का डाटा क्लियर करना होगा। मैं आपको कंफर्म कर दूं कि आपने जिसके साथ भी जितना चैटिंग किया होगा ये पूरा आपका डिलीट हो जाएगा, ठीक है ना। देखो जितना भी दिख रहा है ना चैटिंग, यहाँ पे जो भी यहाँ पे चैटिंग हुआ ये सारा कुछ यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। तो अगर आप रेडी हो तो भाई आप इसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक। तो यहाँ पे आपको अपने WhatsApp पे थोड़ी देर क्लिक करना है। जब क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आई बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करना, या फिर ऐप इन्फो लिखा आएगा उस पर क्लिक करना। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पे लिखा रहेगा storage data, sorry storage usage, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। और यहाँ लिखा है क्लियर डाटा, इस पर क्लिक करना और यहाँ डिलीट कर देना, तो WhatsApp का पूरा डाटा क्लियर हो जाएगा, ठीक। यहाँ तक आ जाना। अब आपको यहाँ पे क्या करना है ना, आपको WhatsApp ओपन करना है। WhatsApp ओपन करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे लैंग्वेज पूछेगा तो आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद इस एरो पे क्लिक करना और यहाँ पे देखो लिखा है ना एग्री एंड कंटिन्यू, इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करना, फिर यहाँ पे अलाउ का ऑप्शन आएगा, अलाउ पे क्लिक कर देना। अलाउ पर आप जैसे क्लिक करोगे इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। अब देखो यहाँ पे हमें अपना नंबर नहीं डालना है क्योंकि हम एक WhatsApp दो mobile में चलाना चाहते हैं। तो जो हमारा वो वाला WhatsApp था, आप समझो मतलब जो gf वाला WhatsApp था उसको हम इसमें चलाना चाहते हैं, ठीक है ना। तो हम अपना नंबर यहाँ पे नहीं डालेंगे। हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऊपर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिखेगा, थ्री डॉट पे क्लिक कर देना। अब देखो यार यहाँ पे आपको दिखेगा लिंक टू एग्जिस्टिंग अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। इस पर जैसे क्लिक करोगे आपके mobile में क्यू आर कोड की तरह खुल जाएगा। इसको स्कैन करना पड़ेगा उस mobile से जिस mobile को आप, आप मतलब जिस mobile का WhatsApp अपने mobile में चलाना चाहते हो। तो साइड में मैं आपको एक स्क्रीन दिखा देता हूँ, मैं इसी mobile का WhatsApp इसमें आपको चालू करके दिखाता हूँ। अब देखो दोस्तों साइड में आपको दूसरा mobile दिखाई दे रहा होगा, इसी mobile का WhatsApp मैं अपने mobile में चलाऊंगा, यानी एक WhatsApp दो mobile में कैसे चलाना है यही ट्रिक है, ठीक। तो अब इसको कैसे करना है, आप भी क्या करना ना, जिस mobile का WhatsApp अपने mobile में चलाना चाहते हो उस mobile का WhatsApp ओपन कर लेना। WhatsApp ओपन करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा, ऊपर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई देगा, थ्री डॉट पे क्लिक करना। उसके बाद यहाँ लिखा है लिंक्ड डिवाइस, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ लिखा है लिंक अ डिवाइस, इस पर क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पे यूज मोबाइल डाटा का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना।
और यहाँ पे अब यहाँ पे ओके का ऑप्शन आ रहा है ना, तो आपको ओके पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है तो कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ आपको परमिशन दे देना है। देखो जैसे आप यहाँ पे दे सकते हो will using the app, इस पर क्लिक करना और यहाँ पे कैमरा ओपन हो जाएगा। और यहाँ मैं इसको पहले रिलोड कर लेता हूँ। रिलोड करने के बाद यहाँ पे देखो आ गया ना, अब मैं स्कैन कर लिया हूँ। इस तरह से आपको स्कैन कर लेना है या फिर ये लॉगिंग हो रहा है, देखो लॉगिन हो रहा है तो हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। जितना फास्ट आपका नेट चलेगा उतना फास्ट ये काम करेगा, तो ये समझ लेना। अब देखो यार एक WhatsApp दोनों मोबाइल में चालू हो गया, जिसमें बैक चल के आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे चालू हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो यही WhatsApp यहाँ पर भी दिखाई रहा है। इसमें जो जो देखो यहाँ पे है ना चैटिंग है, वही चैटिंग आपको यहाँ पर भी दिखाई देगा। देखो दो चैटिंग दो चैटिंग, ठीक, ये चीज़ आप देख लो। और वही चीज़ यहाँ पर आपको यहाँ पे देखो ये भी दिखाई दे रहा है सेम टू सेम। यहाँ पे जैसे राम भाई है तो राम भाई में देखो यहाँ पे कोई चैटिंग नहीं है, इसमें भी देखो कोई चैटिंग नहीं है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हो कि उस मोबाइल में क्या चैट किया जा रहा है और इस मतलब उस मोबाइल में जो चैटिंग किया जाएगा वही चैटिंग आपको भी दिखेगा कि इस इस बंदे के साथ ये चैटिंग हो रहा है, ठीक। तो इस तरह से आप पता कर सकते हो कि एक एक WhatsApp दो मोबाइल में कैसे चलाएं। उम्मीद करता हूँ कि आप समझ गए होंगे जो मैं आपको बताना चाहता था और आपका काम भी हो गया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।